संत्रे बेशने वाली बूडी अम्मा की कहानी जिसके पास एक नौजवान लड़का हमेशा आता हमेशा संत्रे खरीता और खरीते हुए संत्रों में से किसी एक को उसकी एक फाक को चकते हुए कहता अम्मा देखो न ये तो कम मीठा है और अम्मा हमेशा दूसरी फाक को चकते ह वे कहती नहीं बेटा ये तो बराबर मीठा है फिर भी ये लड़का बड़ी बेरुखी के साथ उसे खुलेवे संत्रे को वहीं ठेले पर छोड़कर चलता बनता अब इस नौजवान के साथ उसकी पत्नी भी हमेशा हुआ करती एक दन पत्नी ने पूछा ये जो तुम हर बार अमा के ठेले पर पहुंचकर शुरू कर देते हो ये संत्रा तो कम मीठा है संत्रे तो मैंने भी चखे बराबर होते हैं लेकिन फिर इस नौटंकी की पिछे राज क्या है चाहते क्या हो तुम। इस पर लड़के ने अपनी पत्नी को एख मीठी से मुसकान लियो और कहा पुला हुआ संत्रा उनकी ठेले पर छोड़ कर आ जाता हूं, मेरी ओर से, उनके लिए। अम्मा के बाजो में जो सबजी वाली थी, उसने एक दन कहा उनसे। आपको पता है, यह जो सर्फिरा आपकी ठेले पर आता है संत्रे खरीदने के लिए। इतनी चिक्चिक करता है आपसे कि आप नाप तोल में उससे ज़्यादा संत्रे दे लेती हूं। इस पर अम्मा नहीं कहा कि वो कभी मुझे संत्रे की मिठास पर चिक्चिक करता ही नहीं। वो ये चिक-चिक करता है मुझे संत्रा खिलाने के लिए एक छोड़ कर जाता है क्या मुझे पता नहीं है उसकी चिक-चिक में भी उसकी प्यार की मिधास नजर आती है वो कहते हैं ना कि मेरे हिस्से से जादा तुने मेरी थाली परोसा है कितनी भी मुश्किले दे उपर वाले मुझे तुछ पे भरोसा है छीन कर खाने वाले का कभी पेट नहीं भरता और बाट कर खाने वाला कभी भूखा नहीं मरता अगर कोई ऐसा दिखे उसकी मदद जरूर से करे इसी को तो कहते हैं चियो दिल से सलाम दुआ बड़कम पड़ाम सस्रियकाल खेम चो सारू छे अम्दवाद आखुई मारू छे आचना की ओर से नाचना